जीवन के 6 सत्ते पहला, कोई फरक नहीं पड़ता कि आप कितने खुबसूरत हैं क्योंकि लंगूर और गुरिला भी अपनी और लोगों का ध्यान अकरशित कर लेते हैं दूसरा, कोई फरक नहीं पड़ता कि आपका शरीर कितना विशाल और मजबूत है क्योंकि शम्चान तक आप अपने आपको नहीं ले जा सकते तीसरा, आप कितने भी लंबे क्यों ना हो जाएं मगर आने वाले कल को आप नहीं देख सकते चौथा कोई फरक नहीं पढ़ता कि आपकी तबचा कितनी गोरी और चमकदार है क्योंकि अंधेरे में रोशनी की जुरूरत पढ़ती ही है पांचवा कोई फरक नहीं पढ़ता कि आप नहीं हसेंगे तो सब्बे कहलाएंगे क्योंकि आप पर हसने के लिए दुनिया खड़ी है चटा कोई फरक नहीं पढ़ता कि आप कितने अमीर हैं और दरजनों गाड़ियां आपके पास है क्योंकि घर के बातरूम तक आपको चल के ही जाना पड़ेगा इसलिए दोस्तों संबल के चलिए जिन्दगी का सफर छूटा है हस्ते हस्ते काटिए आनन्द आएगा हमें अक्सर महसूस होता है कि दूसरों का जीवन हमसे अच्छा है लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि उनके लिए हम भी दूसरे ही हैं जीवन में स्वास और विश्वास की एक सम्मान जुरूरत होती है श्वास खतम तो जिन्दगी का अंद विश्वास खतम तो संबंद का अंद जो शक्स आपसे दूसरे की कम्या बेयान करता है वो दूसरों से निश्चत आपकी बुराई भी करता होगा गमन की बिमारी शराब जैसी है साब खुद को छोड़कर सब को पता चलता है कि इसको जड़ती है इनसान दुनिया में तीन चीजों के लिए महनत करता है पहला मेरा नाम उचा हो दूसरा मेरा लिबास अच्छा हो और तीसरा मेरा मकान खुबसूरत हो लेकिन इनसान के मरते ही भगवान उसकी तीनों चीजे सबसे पहले बदल देता है पहला नाम जो की स्वरगिये दूसरा लिबास जो की कफन और तीसरा मकान जो की शम्शान जीवन की कड़वी सच्चाई जिसे हम समझना नहीं चाते एक पत्थर सिर्फ एक बार मंदिर जाता है और भगवान बन जाता है इनसान हर रोज मंदिर जाता है फिर भी वे पत्थर ही रहते हैं एक औरत बेटे को जर्म देने के लिए अपनी सुन्दरता त्याग देती है और वही बेटा एक सुन्दर बीबी के लिए अपनी मा को त्याग देता है जीवन में हर जगए हम जीत चाते हैं सिरफ फूल वाले की दुकान ऐसी है जहा हम कहते हैं कि हमें हार चाहिए ये जिन्दकी जैसी भी है बस एक ही बार मिलती है मुदूर संबन्द ही सबसे बड़ा धन है उन संबन्दों को नमन कद्र करनी है तो जीते जी करें मरने के बाद तो पराए भी रूँ देते हैं आज जिस्म में जान है तो देखते नहीं है लोग जब रूर निकल जाएगी तो कफन हटा हटा कर देखेंगे किसी ने क्या खूब लिखा है वक्त निकाल कर बाते कर लिया करो अपनों से अगर अपने ही ना रहेंगे तो वक्त का क्या करो देखेंगे गुरू किस बात का है दोस्त आज मिट्टी के उपर हो तो कल मिट्टी के नीचे